अगर आपका कुछ चटपटा खाने का मन करे तो फटाफट इस रेसिपी को बनाइए और खाइए। एकदम मिनटों में ये रेसिपी बनकर तैयार हो जाती है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नमस्कार, nishamadhurima hindi recipes में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके साथ इंडियन स्टाइल चीज़ पास्ता बनाने की एकदम टेस्टी रेसिपी शेयर करने वाले हैं। फ्रेंड्स, दिवाली ख़त्म हो चुकी है, अभी आपका कुछ चटपटा खाने का मन कर रहा होगा। आप इस तरह से ये पास्ता ज़रूर बनाइए, बहुत ही स्वादिष्ट ये पास्ता बनता है। केवल बच्चे ही नहीं तो बड़ों को भी ये बहुत पसंद आएगा। तो चलिए स्वाद के सफ़र को आगे बढ़ाते हैं और बनाते हैं हमारी आज की रेसिपी। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमने डेढ़ लीटर पानी एक पतीले में गर्म करने के लिए रख दिया है। इसमें आधा छोटा चम्मच नमक ऐड करेंगे और एक बड़ा चम्मच ऑयल ऐड करेंगे। पास्ता बनाते समय पानी में ही थोड़ा सा नमक डालना बहुत ज़रूरी होता है ताकि ये नमक पास्ता में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाता है और ऑयल डालना इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि ये पास्ता स्टिकी नहीं बनता है। इससे पानी को हाई फ्लेम पर अच्छे से बॉईल कर लेंगे। पानी अच्छे से उबल चुका है। इसमें अभी हम दो कप पास्ता ऐड करेंगे। मैंने यहाँ इस तरह से पास्ता लिया है। 200 ग्राम पास्ता मैं यहाँ ऐड कर रही हूँ। अगर आप ज़्यादा पास्ता बना रहे हैं तो आपको पानी भी ज़्यादा लेना होगा। इसे अच्छे से मिला देंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे सात से आठ मिनट के लिए पका लेंगे। हमें इसे सिर्फ 80 परसेंट ही पकाना है। अगर ये बहुत ज़्यादा पक जाएगा, मतलब ओवर कुक हो जाएगा, तो ये टूटने लगेंगे, जो कि फिर अच्छे नहीं लगते हैं। सात से आठ मिनट पूरे हो चुके हैं। देखिए ये पास्ता इस तरह से पक चुका है। अभी हम गैस बंद कर देंगे और इसे एक छलनी में निकाल लेंगे। हमने एक पतीले के ऊपर एक छलनी रख दी है इस तरह से। इसमें ये पास्ता को डाल देंगे। इसके ऊपर अभी हम थोड़ा सा ठंडा पानी डाल देंगे। ठंडा पानी डालने से पास्ता में जो स्टार्च होता है वो निकल जाता है और ये पास्ता भी बहुत खिला खिला बनता है। अभी हम क्या करेंगे कि ये पतीले में जो गर्म पानी है उसे फेंक देंगे और पास्ता को छलनी में इसी तरह से रख देंगे। हमने गैस पर एक नॉनस्टिक पैन रख दिया है। आप चाहे तो किसी भी कढ़ाई में इसे बना सकते हैं, लेकिन नॉनस्टिक पैन में ऑयल बहुत कम लगता है और बहुत कम ऑयल में खाना बन जाता है। इसमें एक बड़ा चम्मच ऑयल ऐड करेंगे। आप चाहे तो बटर में भी इसे बना सकते हैं। बटर में बना हुआ पास्ता बहुत टेस्टी लगता है। इस ऑयल को अभी हम मीडियम फ्लेम पर गर्म कर लेंगे। ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। इसमें आधा छोटा चम्मच ज़ीरा ऐड करेंगे। ज़ीरे को अच्छे से चटकने देंगे। ज़ीरा अच्छे से चटक चुका है। इसमें हम एक छोटा चम्मच बारीक कटी हुई अदरक ऐड करेंगे और एक छोटा चम्मच बारीक कटी हुई लहसुन ऐड करेंगे। आप चाहे तो अदरक लहसुन को ग्रेट करके या फिर अदरक लहसुन की पेस्ट करके भी ऐड कर सकते हैं। इसे हम एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर रोस्ट कर लेंगे। एक मिनट पूरा हो चुका है। इसमें हम एक बारीक कटी हुई प्याज ऐड करेंगे।
एक बारीक कटी हुई गाजर ऐड करेंगे और हमने यहाँ एक शिमला मिर्च ली है, इसे बारीक काट कर रखा है, इसे भी ऐड कर देंगे। आप चाहे तो इसे वेरिएशन में भी बना सकते हैं। आप इसमें बीन्स या फिर मटर या मशरूम भी ऐड कर सकते हैं। सारी सब्जियों को अभी हम मीडियम फ्लेम पर दो मिनट तक पका लेंगे। दो मिनट पूरे हो चुके हैं। सब्जियाँ अभी थोड़ी पक चुकी हैं, बहुत ज़्यादा हमें इन्हें नहीं पकाना है। इसमें अभी हम मसाले ऐड करेंगे। एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। दो छोटे चम्मच पास्ता मसाला ऐड करेंगे। ये पास्ता मसाला किसी भी ग्रोसरी शॉप पर आपको आसानी से मिल जाएगा। इससे पास्ता का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अगर आपके पास हो तो इसे ऐड कीजिए या आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसमें आधा छोटा चम्मच ऑरिगेनो ऐड करेंगे। आधा छोटा चम्मच नमक ऐड करेंगे। हमने पहले भी इसमें नमक ऐड किया है, इसलिए हमें इसमें कम नमक ऐड करना है, क्योंकि हम इसमें शेजवान सॉस ऐड करने वाले हैं, जिसकी वजह से इसमें नमक ज़्यादा हो सकता है। इसमें दो बड़े चम्मच शेजवान सॉस डालेंगे। आपको अगर तीखा ज़्यादा पसंद हो तो आप थोड़ा ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। इसमें दो बड़े चम्मच टोमेटो केचप ऐड करेंगे। टोमेटो केचप अगर आपको कम या ज़्यादा पसंद हो तो आप उस तरह से कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। आप तीखा या चटपटा इसे जैसे बनाना चाहते हैं वैसे बना सकते हैं। मेरे घर में छोटे बच्चे इसे खाने वाले हैं, इसीलिए मैं इसमें तीखा कम ऐड कर रही हूँ। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और मीडियम आंच पर एक मिनट के लिए पका लेंगे ताकि सारी सब्जियाँ मसालों की टेस्ट एब्जॉर्ब कर ले। एक मिनट पूरा हो चुका है। अब ये ग्रेवी अच्छे से पक चुकी है। इसमें हम पास्ता ऐड करेंगे जो हमने उबाल कर रख दिया है। देखिए कितना खिला खिला ये पास्ता लग रहा है। इसे हम ऐड कर देंगे और अच्छे से मिला देंगे। हमने इसे 80 परसेंट ही कुक किया है, जिसकी वजह से ये बिल्कुल नहीं टूट रहा है। देखिए बहुत प्यारा इसका कलर आया है। इसे हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। इसमें दो से तीन बड़े चम्मच पानी ऐड करेंगे। इसे अच्छे से मिला देंगे। आप चाहे तो थोड़ा ज़्यादा पानी भी ऐड कर सकते हैं, या आपको अगर एकदम ड्राई पास्ता पसंद हो तो आप पानी ऐड मत कीजिए। इसे हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। इसमें अभी हम थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे। हम इस पास्ता को इंडियन स्टाइल में बना रहे हैं और हमारा इंडियन फ़ूड हरा धनिया के बिना तो कंप्लीट ही नहीं होता है। इसे अच्छे से मिला देंगे और एक से दो मिनट फिर से इसे मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। दो मिनट पूरे हो चुके हैं। इंडियन स्टाइल पास्ता बनकर रेडी हो चुका है। अभी हम गैस बंद कर देंगे और इसे सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे। चलिए इसे फटाफट प्लेट में सर्व कर लेते हैं। वाह, कितना प्यारा इसका कलर आया है और इसकी कंसिस्टेंसी भी एकदम परफेक्ट है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। इसे हमने प्लेट में निकाल लिया है। इसे मैंने थोड़ा सा रोस्टेड कैप्सिकम और हरा धनिया से गार्निश कर दिया है। देखिए, बहुत ही अच्छा ये लग रहा है।
अभी हम इसके ऊपर थोड़ा सा चीज़ ग्रेट कर देंगे, क्योंकि हम चीज़ पास्ता बना रहे हैं। अगर आपके पास चीज़ हो तो आप इस तरह से ग्रेट कीजिए या फिर बिना चीज़ के भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। लीजिए हमारा super tasty Indian style cheese pasta बनकर रेडी हो गया है। चलिए इसे फटाफट टेस्ट करते हैं। वाह, बहुत ही औसम ये बना है। आप भी इस तरह से इंडियन स्टाइल चीज़ पास्ता ज़रूर बनाकर देखिए और आपका पास्ता कैसे बना है हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। हमें बहुत अच्छा लगता है आपके कमेंट्स पढ़ना। इसी तरह से हमने आपके लिए और भी नई नई स्नैक्स की रेसिपीज़ अपलोड की है, जैसे कि समोसा, सूजी का पिज़्ज़ा, चिली पनीर, रगड़ा पैटीज़ और हमने रेडीमेड बेस वाला पिज़्ज़ा भी बनाकर इसकी रेसिपी अपलोड कर दी है। इसी के साथ हमने मंचूरियन, बाकरवड़ी और मिसल पाव, वैसे ही सूजी के रिंग्स, इस तरह से और भी बहुत सारी रेसिपीज़ हमने अपलोड कर दी हैं। हम इन सारी रेसिपीज़ का लिंक ऊपर आई बटन में दे रहे हैं। यहाँ क्लिक करके आप इन सारी रेसिपीज़ को देख सकते हैं और इन्हें बना भी सकते हैं। अगर आपको आज की हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ इस टेस्टी रेसिपी को ज़रूर ज़रूर शेयर कीजिए। इसी तरह से स्वादिष्ट रेसिपीज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। हमारे आने वाले नए वीडियो की जानकारी तुरंत पाने के लिए बेल के बटन को भी ज़रूर दबा दीजिए। आप हमारे वीडियोस को हमारी वेबसाइट nishamadhurima dot com पर विजिट करके भी देख सकते हैं। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आप हमारे Facebook page nishamadhurima recipes को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ इसका लिंक शेयर ज़रूर कीजिए। फेसबुक पेज का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्ते।